महाराष्ट्र ने कोरोना मरीजों की तादाद में चीन को भी पीछे छोड़ दिया है। महाराष्ट्र में चीन से ज्यादा कोरोना के मरीज हो गए हैं। सिर्फ मुंबई में ही कोरोना इन्फेक्टेड की संख्या पचास हजार का आंकड़ा छू रही है। मौत का सिलसिला बिना रुके जारी है। लेकिन उससे भी चौंकाने वाली खबर मुंबई के अलग अलग अस्पतालों का कोरोना फ्रॉड और लापरवाही की है। मुंबई में IndiaTV संवाददाता राजीव सिंह को बोरीवली में अपेक्स हॉस्पिटल के एक ऐसे केस की जानकारी मिली जहां कोरोना काल में मरीज की मजबूरी का फायदा उठाकर अस्पताल ने छह लाख से ज्यादा का बिल बना दिया। साठ साल के सलीम सांस लेने की तकलीफ के बाद अपेक्स हॉस्पिटल में भर्ती हुए। सलीम के बेटों का कहना है कि जब वो उन्हें लेकर अस्पताल गए तब कोरोना का कोई सिम्टम नहीं था। हॉस्पिटल के कहने पर उन्होंने अपने पिता का कोरोना टेस्ट करवाया, लेकिन अस्पताल ने रिपोर्ट देने में सात दिन लगाए। सात दिन बाद अपेक्स हॉस्पिटल ने बताया कि सलीम की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई है।
अगले ही दिन ही बारह बजे हम रिपोर्ट निकालेंगे बोले, उनका जो भी टेस्ट रहेगा टेस्ट कराएंगे क्या उसके। हम लोग हर दिन उनको पूछते थे कि रिपोर्ट क्या आया, रिपोर्ट क्या आया, रिपोर्ट क्या आया। ऐसा करते करते उन्होंने सात दिन ढकेल दिए। सात दिन ढकेलने के बाद में उन्होंने हमको न बताते हुए डायरेक्ट पेशेंट को वो बताते गए कि आप पॉजिटिव हो, डराते गए, डराते गए उनको क्या। तो वो उन्होंने वहाँ पर डराने का जो माहौल चालू किया वो वहीं से चालू किया।
परिवार का कहना है कि सात दिन बाद जब रिपोर्ट मिली तो हॉस्पिटल ने उनके पिता को आई सी यू में डाल दिया। अब इस परिवार से अपेक्स हॉस्पिटल ने हर रोज पैंतीस से सैंतीस हजार रुपए वसूले। हॉस्पिटल ने सलीम का दूसरा कोरोना टेस्ट कराया जिसकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई। कोरोना के तीसरे टेस्ट कराने के बाद सलीम की मौत हो गई। आरोप है कि हॉस्पिटल ने सलीम की बॉडी परिवार को देने में भी मनमानी की। परिवार पर दो लाख रुपए का बकाया बिल भरने के लिए प्रेशर डाला गया। परिवार ने दो लाख रुपए भरे, तब जाकर नौ घंटे बाद उन्हें डेड बॉडी मिली।
हमको दो लाख जब तक नहीं देते तब तक हमारी बॉडी पप्पा की हमें दी नहीं गई। सुबह छः बजे मुझे फ़ोन आता है और बॉडी हमको तीन बजे तीन बजे दोपहर मिलती है, यानी आठ से नौ घंटा हमको इसी पे फंसाया गया कि आप पैसे दो तब हम बॉडी देंगे।
परिवार के आरोप पर IndiaTV रिपोर्टर राजीव सिंह ने अपेक्स हॉस्पिटल का पक्ष जानने की कोशिश की। सीनियर डॉक्टर को कई बार मैसेज भिजवाए, उनका घंटों इंतजार किया, लेकिन कोई जवाब नहीं आया। बाद में डॉक्टर ने बिजी होने का हवाला देकर बात करने से मना कर दिया।
मुंबई के बोरीवली इलाके में मौजूद एपेक्स हॉस्पिटल को लेकर महानगर पालिका को कई शिकायतें मिली हैं। महानगर पालिका ने खुद इस बात की जानकारी IndiaTV से बातचीत में की है और सबसे अहम बात यह है कि इन शिकायतों की जानकारी मिलने के बाद में जब IndiaTV की टीम इस हॉस्पिटल के अधिकारियों से, डॉक्टरों से बातचीत करने के लिए पहुंची तो कोई भी डॉक्टर यहां पर कैमरे के सामने बात करने को तैयार नहीं था। और हालात यह हैं कि यहां पर आप देखिए गेट पर जो है ताला लगा दिया गया है, यानी कि हॉस्पिटल के अंदर एंट्री भी नहीं है कि जाकर वहां पर हम किसी से जा, और ज़्यादा पूछताछ कर सकें। हमने डॉक्टरों से अप्रोच किया, बात करने की कोशिश की, लेकिन कोई भी डॉक्टर कैमरे पर बात करने को तैयार नहीं है।
अब कोरोना काल में मुंबई के ही राजावाड़ी अस्पताल की हकीकत देखिए, जहां सत्ताईस साल के मेहराज नाम के मरीज की डेड बॉडी पिछले पांच दिनों से लापता है।
कोविड नाइनटीन के इस दौर में अस्पतालों की बद इंतजामी कितनी ज्यादा है, इसका एक उदाहरण हम आपको अभी दिखाते हैं। मेहराज शेख नाम के एक शख्स पर कातिलाना हमला होता है। मेहराज को घायल अवस्था में राजावाड़ी अस्पताल लाया जाता है और राजावाड़ी अस्पताल में लाए जाने के बाद मेहराज की मौत हो जाती है। लेकिन तब से लेकर अब तक उनके परिवार वाले मेहराज की डेड बॉडी के लिए भटक रहे हैं, बार बार अस्पताल आ रहे हैं, बार बार इनको कहा जा रहा है कि मेहराज की बॉडी हम ढूंढ रहे हैं।
परिवार वाले रोज अस्पताल पहुंचते हैं, उन्हें अस्पताल के शवगृह में लाश की शिनाख्त के लिए ले जाया जाता है। अब तक परिवार वाले अस्पताल में अठारह डेड बॉडी देख चुके, लेकिन मृतक मेहराज की डेड बॉडी अभी तक नहीं मिल पाई है।
शाम तक के सात बजे तक के यही बोला गया कि बॉडी मिल जाएगी, रखा गया है, बॉडी मिल जाएगी। हमारे घर से भी लोग किट पहन के अंदर उनके के साथ में गए, सत्रह अठारह बॉडी थी, उसे भी हमने चेक करे, वहाँ पर बॉडी नहीं मिली। उसके बाद में शाम होती है, सात बजता है तो बोला जाता है बॉडी नहीं है, अभी ढूंढा जा रहा है, अभी भी ढूंढा जा रहा है।
तो लापरवाही हो गई, हमको बॉडी चाहिए हमारे भाई की। फिर उसके ऊपर इल्जाम लगा दिए कि कोरोना हो गया है, तो कोरोना कैसे हो गया?
जब उसको कोरोना टेस्ट किए,
बॉडी ही नहीं है तुम लोग के पास, तो कोरोना कैसा कैसे हो गया?
कोरोना कैसे हो गया?
तो ये कैसा हमारे साथ खिलवाड़ कर रहे हैं?
और
सब गलत है, सब गलत, वो हमें मालूम नहीं, हमको इंसाफ चाहिए।
और बीच में तो हम लोग को एक रिपोर्ट ऐसा दिखाया गया, रिपोर्ट कोरोना हो गया, लेकिन उसमें उम्र थी पैंसठ साल की।
जिसको कोरोना।
तो ये तेईस पच्चीस पच्चीस साल पच्चीस छब्बीस साल का रहेगा, लेकिन उसको पैंसठ साल की उम्र थी उसमें।
ये नौबत तब है जब मेहराज कोरोना पॉजिटिव भी नहीं था। डेड बॉडी की खोज में अब मुंबई प्रशासन के साथ साथ एन जी ओ भी लगी हुई है। मुंबई में कोरोना मरीजों की संख्या पचास हजार पार है। अब तक यहां सत्रह सौ दो लोगों की मौत हो चुकी है। मुंबई में चौबीस घंटे में चौसठ लोगों की मौत हुई है।